गेमिंग, जहां पर हमें अच्छे ग्राफिक्स के साथ साथ नीड होती है एक अच्छी साउंड क्वालिटी की। एंड जब हम साउंड क्वालिटी के बारे में बात करते हैं तो बात आता है गेमिंग हेडफोन्स के बारे में, जो कि काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं। लेकिन जब बात आती है कैजुअल गेमिंग की और थोड़ी बजट गेमिंग की, तो इंडिया के अंदर कुछ आपके बजट सेगमेंट काफ़ी ज़्यादा फेमस है, जैसे कि आपके 500 rupees, 1000 rupees, 1500 rupees and 2000 rupees. And आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं ऐसे 5 गेमिंग हेडफोन्स के बारे में जिनको आप लोग बाय कर सकते हो 600 टू 1000 रुपीज। एंड सभी का जो बेस्ट बाय लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप में से कोई उनको बाय करना चाहता है तो वहां से जाकर उनको बाय कर सकता है। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों के लिए कुछ डिस्क्लेमर, जैसे कि मैंने किसी भी हेडफोन को किसी भी नंबर पे नहीं रखा है, सभी के सभी हेडफोन अपने प्राइस को जस्टिफाई कर देते हैं। एंड सेकंड, मैं किसी भी हेडफोन के बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल में बात नहीं करने वाला हूं, सभी के सीधे की पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे। एंड आपको वीडियो के एंड में जो भी हेडफोन पसंद आता है उसको आप लोग बाय कर सकते हो, साथ ही कमेंट करके बता सकते हो कि आप लोगों का इनमें से फेवरेट हेडफोन या फिर जो आपका पर्सनल फेवरेट हेडफोन है वो कौन सा है। जितनी भी मैंने लिस्ट में हेडफोन को इंक्लूड किया है उन सब में जो आपको कंफर्ट लेवल देखने को मिलेगा वो आपका काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव हुआ उनकी कुशनिंग की वजह से। एंड साथ ही साथ जो आपको उस पर हेड रेस्ट देखने को मिलता है, तो नो डाउट कंफर्ट के मामले में आपको किसी भी हेडफोन को लेके सोचने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। नंबर 5, MATLEK gaming headphone, जो कि हमारी लिस्ट का सबसे चीपेस्ट गेमिंग हेडफोन है, जिसकी जो कीमत है वो है आपकी 600 रुपीज़, जहां पर कंपनी आपको ऑफर कर दी है एक प्रॉपर प्लास्टिक बिल्ड और दो कलर ऑप्शन, जिसमें कि आपको एक रेड ब्लैक और दूसरा ब्लू ब्लैक देखने को मिल जाता है, जो कि इसका काफ़ी अच्छा कलर कॉम्बिनेशन बना देता है। 40 mm के ड्राइवर, जिसका जो साउंड है वो आपका काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव आता है, लेकिन गेमिंग हेडफोन है तो बेस की उम्मीद आप लोग थोड़ी सी ज़रा कम रखना। 3.5 mm jack for connectivity and एक नॉर्मल सी केबल, जिसकी आपको मिडिल पार्ट में एक वॉल्यूम कंट्रोलर देखने को मिल जाता है। RGB के नशे के लिए कंपनी कोई ऑप्शन नहीं देती है, क्योंकि किसी भी प्रकार का नशा आपकी सेहत के लिए हानिकारक हो सकता है। लेकिन जब बात आपके लेने की आती है आवाज़, तो कंपनी आपको एक एडजस्टेबल माइक्रोफोन देती है, जो कि ऑफकोर्स आपकी प्राइस के अकॉर्डिंग काफ़ी ठीक ठाक है। और इसके बाद जब इसके वेट के बारे में बात आती है तो जो इसका वेट है वो है आपका केवल और केवल 196 ग्राम। तो ऑफकोर्स काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है एंड आप लोग इससे आइडिया लगा सकते हो इसकी जो बिल्ड है वो कैसी होगी। लेकिन जब आप बात करते हो इसकी प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशियो के बारे में, तो वहाँ पर जो हेडफोन है काफ़ी अच्छा स्टैंड आउट कर जाता है। एंड ऑफकोर्स अगर आपका बजट 500 टू 600 रुपीज़ है तो आप लोगों के लिए इससे बेटर चॉइस कुछ भी नहीं हो सकती है।
Number 4, Bestor Q9 headphone. 700 rupees की प्राइसिंग में आने वाला ये हेडफोन मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव लगता है, स्पेशली पीसी गेमर्स के लिए, क्योंकि कंपनी इसमें आपको ऑफर करती है 7.1 virtual surround sound. Of course virtual surround sound, of course आपको इस प्राइस सेगमेंट के अंदर ऐसा कोई दूसरा हेडफोन देखने को नहीं मिलता है। वहीं अगर इसके बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात आती है तो इसमें आपको मेटल प्लस प्लास्टिक की बिल्ड देखने को मिलती है, 50 mm के ड्राइवर, जो कि ऑफकोर्स आपकी प्राइस टू परफॉर्मेंस के हिसाब से काफी अच्छा साउंड प्रोड्यूस करके आपको दे देंगे। कनेक्टिविटी के लिए आपको एक USB port देखने को मिलता है एंड जो इसकी केबल है उसकी क्वालिटी भी काफी ज्यादा बेसिक सी है, जो कि आपकी एक रबर वायर होती है। ऑडियो लेने के लिए एक एडजस्टेबल माइक्रोफोन एंड इसके साथ इसका जो वेट होता है वो है केवल आपका 400 ग्राम्स। तो नो डाउट कि अगर आप एक पीसी गेमर हो एंड अगर आपको 7.1 सराउंड साउंड के मजे भी लेने हैं तो आप लोग इस हेडफोन को बाय कर सकते हो अंडर 700 रुपीज। साथ ही आपको 7 डिफरेंट कलर RGB lighting भी देखने को मिल जाती है। तो ऑफकोर्स अगर आप RGB के नशे करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। Number 3, CosmicByte GS410। अब आपका ये हेडफोन भी बाकियों के हेडफोन की तरह है, लेकिन जो इसका लुक है वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव है एंड इसकी जो प्राइसिंग है वो है आपकी 800 रुपीज़, जहां पर कंपनी इसमें आपको बहुत सारे कलर ऑप्शन प्रोवाइड कराती है एंड इसका जो बिल्ड है वो आपका प्रॉपर प्लास्टिक पर किया गया है, जिस वजह से जो इसका वेट है वो भी काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है। 40 mm का ड्राइवर जो कि आपका काफी अच्छा साउंड प्रोड्यूस कर देते हैं। 2.1 मीटर की केबल जो कि आपकी बेसिक सी केबल होने वाली है एंड कनेक्टिविटी के लिए कंपनी आपको एक सिंगल 3.5 mm का जैक ऑफर कर देती है। RGB के नशे करने का कोई भी ऑप्शन नहीं है। इसके बाद आपके सारे भाई बेसिक से फीचर जैसे कि आपका एक एडजस्टेबल माइक्रोफोन एंड इसका जो वेट है वो है आपका केवल और केवल 200 ग्राम, जो कि ऑफकोर्स काफी ज्यादा लाइट वेट है। Number 2, ANTESPORTS H520W। इस हेडफोन का जो सबसे इंप्रेसिव पार्ट है वो है इसकी प्राइसिंग, जो कि आपकी हमेशा 600 से 800 रुपीस के बीच रहती है, जहां पर कंपनी आपको बहुत सारे कलर ऑप्शन प्रोवाइड करा देती है एंड इसका जो बिल्ड है वो आपका प्रॉपर प्लास्टिक पर किया गया है, लेकिन इसमें जो आपकी प्लास्टिक यूज करी है वो आपकी काफी ज्यादा हार्ड प्लास्टिक है। वहीं जब इसके ड्राइवर के बारे में बात आती है तो इसमें आपको 50 mm के ड्राइवर देखने को मिल जाते हैं। RGB के नशे करने का कोई भी ऑप्शन नहीं है मुझे, लेकिन इसका जो बेस्ट पार्ट लगता है वो है इसका कनेक्टिविटी, जहां पर कंपनी आपको एक सिंगल 3.5 mm जैक ऑफर करती है कनेक्टिविटी के लिए, लेकिन जितने आपके पीसी गेमर हैं उनके लिए कंपनी बॉक्स के अंदर एक अलग से स्प्लिटर भी आपको दे देती है। इसमें जो आपको माइक्रोफोन देखने को मिलता है वो आपका कोई भी एडजस्टेबल माइक्रोफोन नहीं है, तो ऑफकोर्स आप उसको एडजस्ट नहीं कर पाओगे। एंड इसके बाद जब इसकी केबल के बारे में बात आती है तो इसमें आपको लगभग 2 मीटर की केबल देखने को मिलती है, जिसकी जो क्वालिटी है वो आपकी काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव है, लेकिन आपकी ऑफकोर्स कोई भी ब्रीडेड केबल नहीं है। तो बनी सी बात है कि अगर आप लोगों को 50 mm के ड्राइवर या फिर अगर आपको थोड़े बल्कि हेडफोन यूज़ करने पसंद है जिनका जो वेट है वो भी आपका थोड़ा ठीक ठाक हो, जैसे कि इसका जो वेट है वो है आपका 449 ग्राम्स, तो ऑफकोर्स आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छी चॉइस हो सकती है। नंबर 1 है REDGEAR CLOAK। अब भाई इस हेडफोन को ना मैं पर्सनली बताऊं मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। इसका रीज़न आता है इनका कंफर्ट। मैं बता दूं कि मैंने लिस्ट में आपके जितने भी हेडफोन रखे हैं, अगर मैं बात करूं सबसे अच्छी कुशनिंग किस हेडफोन की है तो मैं आंखें बंद करके REDGEAR CLOAK को प्रेफर करूंगा, क्योंकि इनका जो प्राइसिंग है वो है आपकी 900 रुपये, लेकिन कंपनी आपको मेटल का हेड बैंड ऑफर करती है, काफी सॉफ्ट कुशनिंग, और इसकी जो प्राइसिंग है वो है आपकी 900 रुपीज, जहां पर कंपनी आपको ऑफर करती है 50 mm के ड्राइवर, मेटल प्लस प्लास्टिक का बिल्ड और एक 2.1 मीटर की केबल एंड कनेक्टिविटी के लिए डुअल 3.5 mm जैक। RGB के नशे करने के पूरे ऑप्शन है, लेकिन उसके लिए कंपनी आपको एक अलग से USB port offer करती है, जिसकी वजह से आप लोग इसकी RGB को कंट्रोल कर पाओगे। एंड इसका जो वेट है वो है आपका 460 ग्राम, जो कि आपका एंट स्पोर्ट्स वाले गेमिंग हेडफोन से ज़्यादा है, जिससे आप लोग आइडिया लगा सकते हो कि इस हेडफोन में जिस मटेरियल का यूज़ किया गया होगा वो कितना ज़्यादा सॉलिड होगा। एंड आखिरी में जो इसका जो माइक बजता है वहां पर भी ना कंपनी आपको एक रेड कलर की एक छोटी सी LED देती है एंड आपको एक एडजस्टेबल माइक्रोफोन देखने को मिलता है, जिसकी जो साउंड क्वालिटी है वो काफी ज्यादा अच्छी है प्राइस के अकॉर्डिंग।